हाय फ्रेंड्स, मैं हूं सौरभ पाठक। दोस्तों, आज मैं आपको ब्रीफ करूंगा Blood Culture Test के बारे में। Blood Culture Test क्या है? दरअसल Blood Culture Test वह टेस्ट है जिसके माध्यम से हम यह जान सकते हैं कि पेशेंट के खून में किसी प्रकार का बैक्टीरियल या फंगल इन्फेक्शन है अथवा नहीं है। यदि किसी भी प्रकार का बैक्टीरियल या फंगल इन्फेक्शन ब्लड में है तो इस प्रकार के इन्फेक्शन को कहते हैं सेप्टिसीमिया। सेप्टिसीमिया प्राण के लिए घातक हो सकता है। सेप्टिसीमिया के कौन-कौन से लक्षण हो सकते हैं? पहला, तेज बुखार आ सकता है। दूसरा, नौसिया हो सकती है। तीसरा, उल्टी हो सकती है। चौथा, ब्लड प्रेशर लो हो सकता है। पांचवा, सांस लेने में तकलीफ हो सकती है यानी शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो सकती है। छठा, कंफ्यूजन हो सकती है। और सातवां, व्यक्ति कोमा में भी जा सकता है। Blood Culture Test को किस प्रकार इंटरप्रीट किया जा सकता है? यदि Blood Culture Test पॉजिटिव आ जाए तो इसका मतलब आपके रक्त में किसी प्रकार का बैक्टीरिया या फंगस पाया गया है और ऐसे सिचुएशन में आपको जल्द से जल्द डॉक्टर के पास पहुंचकर उपचार करवाना चाहिए। Blood Culture Test के अलावा और कौन-कौन से टेस्ट किए जा सकते हैं? पहला, कंप्लीट ब्लड काउंट जिसे सीबीसी कहते हैं। दूसरा, यूरिन कंप्लीट एग्जामिनेशन। तीसरा, चेस्ट एक्सरे। चौथा, पेरिटोनियल फ्लूइड एनालिसिस। पांचवा, प्लूरल फ्लूइड एनालिसिस। छठा, सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड। सो फ्रेंड्स, ये मैंने ब्रीफ किया है Blood Culture Test के बारे में। मैं ऐसा उम्मीद करता हूं कि आप सभी को Blood Culture Test के बारे में जानने में इस वीडियो से अवश्य मदद मिलेगी। फ्रेंड्स, आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज मेरे चैनल हेल्थ सीरीज को अवश्य सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.